हेलो दोस्तों, नमस्ते एंड गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप सभी? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो आज है सैटरडे और सुबह का टाइम हो रहा है। सुबह के बज रहे थे ठीक सात और मैं सो के तो सुबह उठ गई थी। ऑस्कर की वॉक हो गई, घर घर में झाड़ू पोछा है ना वो लग चुका है और मैंने जो है ना नहा धो लिया है। इतना कुछ हो गया है। उसके बाद से जो है ना मैंने अपना व्लॉग है फिर मैंने स्टार्ट किया है। तो अभी कल के कुछ कपड़े थे और अभी जो मैंने नहाए ना वो कपड़े थे, तो मैंने सोचा कि ना उसको मशीन में जो है ना वो मैं लगा देती हूँ। और मैं यहाँ पे जब वॉशिंग मशीन का तार लगाने गई ना तो मुझे हल्का सा करंट सा लग गया, झंझनाहट सी हुई मुझे। आ, वो बोर्ड में पता नहीं कुछ करंट सा आ रहा है। हस्बैंड उठेंगे तो मैं उनको बताऊँगी। अभी वो सो रहे हैं जैसे कि आपने देखा, अभी वो थोड़ी देर में जो है ना उठेंगे। और ऑस्कर को मैं लेकर गई थी वॉक करवाने के लिए, तो ऑस्कर की वॉक हो चुकी है और वो अपना थोड़ा सा खाना खा के ऑस्कर भी सो गई है। तो फ़िलहाल घर में मैं ही उठी हूँ और घर का जो काम है ना मेरा ऑलरेडी चल रहा है। घर के छोटे मोटे काम जो है ना मैं निपटा रही हूँ। तो कुछ बोतलें थी जो कि मुझे ना बहुत दिनों से धोनी थी, जैसे कि बाहर बाहर से तो मतलब एक दो दिन में के बाद धोनी हो ही जाती है, लेकिन जो अंदर से ना मैंने काफ़ी दिनों से नहीं धोई थी। और बोतलें अंदर से अगर ना धो ना हफ्ते में अगर एक बार भी, तो क्या ना उसमें स्मेल आने लगती है, पानी भी अजीब सा लगने लगता है। तो मैंने विम बार डाल के ना अंदर से ही बोतलों को इस तरह से साफ़ कर दिया है। अब इनको ना अभी मैं पानी इसमें भर के नहीं रखूँगी, अभी मैं इसको थोड़ी देर के लिए ना बोतलों को ऐसी ही रखूँगी ताकि ना हवा वगैरह लग जाए और पानी सूख जाए और जो भी स्मेल या जो भी चीज़ है ना वो फ्रेश हो जाए बोतल। और बोतल धो धो दिया है। उसके बाद से बर्तन तो सुबह ही जो मेरी आंटी आई थी ना तो उन्होंने धो दिया था, लेकिन वो तो बर्तन और झाड़ू पोछा करके चली जाती हैं, उसके अलावा वो और कोई काम तो और नहीं करती हैं। जैसे कि सिंक भी वो नहीं धोती हैं, तो फिर क्या होता है ना इतने दिनों जब बर्तन धोना, और मेरी तो आदत होती है जब भी मैं बर्तन धोती थी तो सिंक को ज़रूर मैं धो लेती थी, इसलिए अब वो जब वो बर्तन धो के चली जाती है ना तो फिर मैं उसके बाद जो है ना वो मैं सिंक को मैं धो देती हूँ, क्योंकि मुझे ना ऐसे गंदा देखा नहीं जाता और बिल्कुल अच्छा भी नहीं लगता है। तो फिर मुझे सफाई का तो मुझे कीड़ा है ही, सफाई कर लेती हूँ मैं अपना। और उसके बाद से ना अब मुझे लग गई थी भूख, क्योंकि सुबह उठ लो और सबसे ज़्यादा जब नहा धो लो ना फिर तो उसके बाद से ना भूख है जो है ना वो लग जाती है। तो अभी मैंने कुछ बनाया नहीं था, सुबह मैंने चाय वगैरह सब हो गया है मेरा, चाय पानी चाय पी सब पी लिया था मैंने। और तो फिर ना पपाया रखा हुआ था, तो मैंने सोचा कि चलो पपाया काट लेती हूँ और एक ना एप्पल काट लेती हूँ, तो आधा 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 मैं खा लूँगी, आधा जो है ना वो हस्बैंड मेरे खा लेंगे। तो फ़िलहाल तो मैं ये अकेले खाऊंगी। और देखिए हस्बैंड तो अभी सो रहे थे, तो मैंने अभी इनको उठाया नहीं है, थोड़ी देर में ना अभी मैं उनको उठा दूँगी। इनको थोड़ा लेट से भी जाना था आज काम पे, तो वो तो अपना सो रहे थे। उधर देखो मशीन में कपड़े भी लगे हैं, कपड़े भी धुल रहे हैं। अब मैं पाँच मिनट बैठ के ना पहले मैं फ्रूट्स खा लेती हूँ, थोड़ा सा पेट भर जाएगा, फिर उसके बाद जो है ना खाना फिर मैं बनाऊँगी।
और देखिए मेरे हस्बैंड ना अरहर की दाल लेकर आए थे, तो ये ना छिलके वाली दाल थी। मतलब सारे दालों में तो छिलके नहीं लगे थे, लेकिन एक तो पॉलिश दाल होती है, एक अनपॉलिश्ड होती है और एक छिलके के साथ की हो दाल होती है। तो ये ना छिलके वाली अरहर की दाल थी, इसका स्वाद ना बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है और मतलब बिल्कुल ना सौंधा सौंधा से इसका स्वाद है ना वो लगता है। और जो वैसी दाल होती है ना उसे थोड़ी थोड़ी सी सस्ती भी मिलती है। बस इसको ध्यान ये रखना होता है ना कि उसको थोड़ा अच्छे से देखना पड़ता है कि इसमें जो पत्थर वगैरह तो नहीं है ना, तो वो मैंने चेक कर लिया था और एक दो पत्थर मुझे मिले भी थे। और उसके बाद से दाल को ना यहाँ पे अच्छे से बिल्कुल मैंने मसल मसल के ना अच्छे से धो लिया है ताकि दाल में ना बिल्कुल गंदगी ना रहे। अच्छा दाल हो गया या फिर चावल हो गया तो मैं उसको कम से कम ना तीन बार पानी से तो दो बार तो धोती धोती हूँ, तीन बार ही धोती हूँ मैं, ताकि जो है ना वो बिल्कुल अच्छे से ना साफ़ हो जाए। और ये वाली छिलके वाली जो दाल होती है ना, आप ज़रूर ट्राई करना अगर आपके एरिया में भी मिलती होगी तो। ये ना टेस्टी बहुत लगती है, उस वाली दाल से अच्छी मुझे ना ये वाली दाल लगती है। तो अभी ना मैंने दाल में थोड़ा सा नमक और पानी डाल के ना ढक के मैं उसको रख दूँगी। जब इसका वाइट वाला झाग जो है ना वो निकाल दूँगी, फिर उसके बाद जो है ना अब मैं हल्दी उसमें डालूँगी। और जो नमक डालने के लिए जब मैंने मसाला दानी उठाया ना तो मैंने देखा कि मसाला दानी एक तो गंदी भी बहुत हो गई थी और फिर जो मेरे मसाले हैं उसमें वो भी थोड़े थोड़े ही बचे थे, ख़त्म ही हो गए थे। फिर मैंने सोचा कि चलो लगे हाथ ना, जब तक उधर दाल का दाल मेरी उबलेगी तब तक जो है ना इसको मैं धो लेती हूँ। तो किचन में जब खड़े रहो ना तो छोटे मोटे काम तो इस तरह से ही अपना कर लेना चाहिए, इससे ना टाइम की बचत भी होती है और जो है ना सफाई का सफाई भी हो जाता है और एक साथ ना बहुत सफाई भी नहीं करनी पड़ती है। तो मैंने अपनी आदत ना कुछ इस तरह से ही डाली है। तो देखिए अभी ना ये दाल उबलने स्टार्ट हो गई है, तो ऊपर से जो भी ये जो वाइट वाला झाग आ, आ रहा है ना, मैं इसको सब निकाल दूँगी। ये अच्छा हेल्थ के लिए तो बिल्कुल नहीं अच्छा होता है, आप लोगों को पता ही होगा। तो फिर देखिए मैंने इसको निकाल दिया है और फिर अब मैंने इसमें डाल दी है हल्दी। अब मैं इसको बंद करके तीन चार सीटी लगेगी तो दाल जो है ना वो बन जाएगी। और देखो मुझे ना आज कद्दू खुद से ही काटना पड़ गया, कद्दू की सब्ज़ी बना रही हूँ। क्या हुआ कि मेरे हस्बैंड सो रहे थे और मैंने उनको एक दो बार आवाज़ भी लगाई, लेकिन वो सो ही रहे थे, वो उठने का नाम ही नहीं ले रहे थे और मैं फिर उनके उठने का कब तक का वेट करती ना, तो इसी वजह से जो है ना मैंने कद्दू काट लिया।
और दाल भी बनने बनने वाली है सीटियाँ जो है ना वो आने लग गई थी। तब तो मैंने सोचा ना, ये जो मसालेदानी मैंने धोई थी ना तो इसका पानी लगभग सूख गया था। तो मैंने एक ना साफ़ कपड़े से ना बिल्कुल अच्छे से उसको पोंछ दिया है। और स्टील के बर्तन अगर बहुत अच्छे से धो के उसको पोंछ दो ना तो बिल्कुल शाइनिंग सी आ जाती, चमकने लग जाता है। अब मैं, अब बारी आती है जो जो भी मैंने मसालादानी डब्बे खाली किए थे ना, उसमें जो भी मसाले मैंने बाहर निकाले थे वो सब मैंने डाल दिए। और देखिए जो सारे डब्बे हैं ना वो ऑलमोस्ट खाली ही है। हल्दी, नमक, मिर्च, धनिया सभी खाली हो रखा था। तो जो बड़े डब्बे में से अब मैं इन, इनको भर के रख दूँगी। तो किचन में खड़े खड़े होके भी ना जो छोटे मोटे काम है ना वो इस तरह से ही कर लो अपना, तो जो है ना वो टाइम की बचत हो जाती है। और जब मसालादानी मैंने रखा तो मैंने देखा कि स्पून स्टैंड ना वो भी मतलब बहुत गंदा हो गया था। ये ऐसी था स्पून स्टैंड तो नहीं, ये ऐसी था, इसको मैंने ना स्पून स्टैंड बना लिया था और मैंने इसको बहुत दिनों से नहीं धोया, मुझे याद भी नहीं मैंने इसको कब धोया था। और नीचे की साइड से ना गंदगी बहुत जम गई थी इसकी, तो मैंने सोचा कि चलो ना अब लगे हाथ जब सफाई कर ही रही हूँ तो इसको भी साफ़ कर लेती हूँ। कितना समय जाएगा, मुश्किल से दो मिनट भी नहीं लगा मुझे इसको धो के पोंछने में। तो देखिए इसको भी धो के रख दिया मैंने। अच्छा, इस तरह की जब सफाई रहती है ना किचन में तो अच्छा सा लगता है, क्योंकि हमें ही आ, मतलब किचन में हम जो हाउस वाइफ होती है वही सबसे ज़्यादा टाइम स्पेंड करती है और किचन साफ़ रहता है ना तो खाना बनाने में भी मन लगता है। तो चलिए उधर मैं बना लेती हूँ सब्जी। तो मैंने बिल्कुल थोड़ा सा ऑयल डाला और उसके बाद से उसमें जो मेथी है वो मैंने डाल दिया है। और जो कद्दू की सब्ज़ी ना मैंने छिलके के सहित ही डाली है, क्योंकि जो उसका छिलका था ना वो बिल्कुल सॉफ्ट था, बिल्कुल ऐसा लग रहा था कि बेबी कद्दू है। तो देखो सुबह सुबह तो क्या होता है ना, जो काम है ना उसकी लाइन लगी रहती है, एक के बाद एक, एक के बाद एक झटपट जो है ना काम होते रहते हैं। तो उधर मैंने सब्जी को ना सिम करके रख दिया है और तब तक इधर मशीन में ना कपड़े भी धुल गए थे। तो मैंने सोचा कि चलो लगे हाथ ना कपड़े भी डाल देती हूँ। और आजकल ना मुझे कपड़े फैलाने में इतनी दिक्कत हो रही है, क्या हो रहा है ना कि मेरे ना उधर घर के उधर साइड काम चल रहा है तो सीमेंट वगैरह जो है ना मेरे अंदर की साइड गिर जाती है, तो कपड़ों में भी गिर जाता है। लेकिन वही कि अगर मैं कपड़े फैलाऊँ तो फैलाऊँ कब, ये भी समझ, दिन भर क्योंकि काम चलता है और शाम को तो कपड़े फैलाते नहीं है, तो मेरे लिए ना बड़ा मुश्किल सा हो जाता है। इसीलिए अभी मैंने कपड़े डाल तो दिए हैं, लेकिन मुझे डर है कहीं मेरे कपड़े ना धुले हुए कपड़े गंदे ना हो जाएँ। तो फ़िलहाल तो चलो जो होना है वो तो होगा ही। और उधर मैंने दाल देखी है कितनी अच्छी लग रही देखने में और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लग रही थी। मैंने कोई तड़का वगैरह नहीं लगाया था दाल में, प्लेन दाल थी।
और बहुत अच्छी लग रही थी। तो मेरी जो दाल है ना वो बन चुकी है और उसके बाद से मेरे हस्बैंड है ना वो सो के उठ गए थे। तो जैसे ही उठे मैंने उनसे चाय के लिए पूछा तो उन्होंने हाँ कर दिया है। और मैंने मैं मैंने भी ना नहाने के बाद चाय नहीं पिया है। नहाने से पहले जो सुबह की चाय, जब मैं सुबह उठती हूँ ना तब तो पीती ही पीती हूँ मैं, तो वही मैंने पिया था। उसके बाद से मैं भी वेट ही कर रही थी कि हस्बैंड उठ जाए ना तो फिर एक ही साथ जो है ना चाय बना लूँ, नहीं तो फिर क्या बार बार चाय बनाना। तो फिर अभी वो फाइनली उठ गए हैं तो अब बढ़िया से जो है ना वो चाय बना लेती हूँ मैं। और कद्दू की सब्ज़ी देखो बन के तैयार हो गई है। बिल्कुल मैंने ना स्लो आंच पे बनाई थी और कम ऑयल डाल के, तो सब्ज़ी बिल्कुल बन गई है और खाने में भी अच्छी लगती है, यानी कि कम तेल डालो तो नहीं अच्छा लगेगा, बस ना आदत की बात होती है। तो सब्ज़ी मेरी बन गई थी तो मैंने झटपट उसको ना जो है ना कटोरी में खाली कर दिया और कढ़ाई को अब डाल दूँगी सिंक में। तो चलो वो तो सब्ज़ी बन गई मेरी। अब मुझे ना बस रोटी बनानी है, तो रोटी बना बाद में बनाऊँगी जब खाने के लिए बैठेंगे हस्बैंड तब। अभी तो मैं ना चाय बना के और फिर उनको दे दूँगी। तो भी मैंने चाय में ना अदरक और काली मिर्च वगैरह डाल के बढ़िया से अभी सिम आँच करके रखा हुआ है। और हस्बैंड अभी गए हैं वॉशरूम में, तो जब तक वो वॉशरूम में है और चाय भी बन रही है तब तक मैंने सोचा क्यों ना मैं झटपट जो है ना अपना जो डस्टिंग का काम है ना वो मैं निपटा लेती हूँ। सुबह डस्टिंग तो नहीं हुई थी, झाड़ू पोछा बस हुआ था, तो डस्टिंग का काम रह गया था। तो मैंने सोचा कि इसका इस टाइम को ना यूटिलाइज़ कर लूँ, अपने इस टाइम को ना वेस्ट ना करूँ, फटाफट जो डस्टिंग का काम है ना वो भी मैं कर लूँ। क्योंकि देखो करना तो मुझे ही है, अभी करूँ या फिर मैं आलस एक घंटा आलस करूँ फिर उसके बाद करूँ, तो उससे अच्छा है कि ना जो करना है उसको तो उसी टाइम करके ख़त्म कर दो। अच्छा मेरे पास बहुत सारे कमेंट भी आते हैं, दीदी आप ना रोज़ सेम काम करते हो, आप बोर नहीं होते हो, हम तो बोर हो जाते हैं। तो देखो काम करके कोई भी बोर हो जाता है, मैं भी बोर होती हूँ, ऐसा नहीं है। लेकिन क्या है ना कि काम हम बोर हो या आलस करें, लेकिन काम को आज नहीं तो बाद में, बाद में नहीं तो कल करना ही पड़ता है, हमें ही करना है। उससे अच्छा है कि थोड़ी सी एनर्जी ला के और अपने काम करना, ये सोचो कि हमें ही ख़त्म करना है, तो जितने जल्दी हो सके अपना काम ना निपटा लो। अगर जितनी जल्दी हम काम को निपटा लेंगे ना, हमारे लिए ही फ़ायदा रहेगा, हमारे लिए अपने लिए बहुत सारा टाइम जो है ना वो बच जाता है। इसी बीच देखिए दूध वाले भैया भी आ गए थे, तो दूध भी रख दिया यहाँ पे गर्म करने के लिए। तो सुबह का टाइम सच में बहुत ज़्यादा भाग दौड़ का होता है, कभी दूध वाले आ जाते हैं, कभी सब्जी वाले, कभी कूड़ा वाले, तो उस तरह से कोई ना कोई बाहर भी कोई आता रहता है और जो घर का काम है वो तो कंटिन्यू चलता ही रहता है।
तो देखिए मैंने उधर डस्टिंग कर दी और दूध भी रख दिया गैस पे कर गर्म होने के लिए। तब तक जो चाय है ना वो मेरी बन गई थी, हस्बैंड भी आ गए थे। तो बस अब थोड़ी देर बैठ के मैंने जो चाय है ना वो पी थी। और जैसे ही चाय मैंने अभी पीना स्टार्ट ही किया था, अभी पूरा पिया भी नहीं था कि सब्जी वाले भैया आ गए थे सब्जी के लिए ना आवाज़ लगाने के लिए। तो मुझे सब्जी ना लेनी भी थी, तो मैंने यहाँ पे जो है ना कुछ सब्जियाँ मैंने ली थी। अभी मैं आपको दिखाऊंगी कि मैंने क्या-क्या लिया है। पहले मैं सब्जी वाले भैया को जो है ना वो पैसे दे देती हूँ। तो ये जो सब्जी वाले भैया है ना ये डेली आते हैं, तो मेरे लिए बड़ा आसान हो जाता है सब्जी लेना, नहीं तो फिर मुझे ना हस्बैंड से बोलना पड़ता है, फिर वो फ़ोन करते हैं क्या लाऊं क्या ना लाऊं। अब दुकान पे क्या सब्जी है क्या नहीं है वो तो सामने जो रहता है उसी को दिखता है, इसीलिए ना मैं वो झंझट ही मैंने ख़त्म कर दिया है। यहीं से मैं सब्जी जो है ना वो मैं ले लेती हूँ। तो देखो मैंने क्या क्या लिया है। मैंने लिया था एक किलो लौकी और एक किलो मैंने टमाटर लिया था, और मैंने और क्या लिया था, हाँ तरबूजा जो खरबूजा होता है वो मैंने लिया था, और कुंदरू लिया था मैंने आधा किलो। ये मैंने जो सब्जियां है ना वो मैंने ली थी। तो दो हरी सब्जी अगर फ्रिज में रखी रहती है ना तो सोचना नहीं पड़ता है कि क्या बनाऊँ क्या ना बनाऊँ। तो चलिए मेरा खाना भी बन चुका है और किचन का काम मेरा कंप्लीट हो गया है। और उसके बाद से ये जो कपड़े थे ना ये सूख गए थे, तो थोड़े थोड़े बहुत गीले भी थे, तो उसको मैंने बाहर ही रहने दिया स्टैंड पे। ये जो सूख गए थे ना तो मैं उसको उठा कर ले आई, नहीं तो आजकल धूल वूल आंधी बहुत आती है ना धूल वाली, तो कपड़े ना गंदे हो जाते हैं। मैंने सोचा चलो फटाफट ना इसको भी फोल्ड करके अलमारी में सेट कर देते हैं। अच्छा ये कपड़ों को काम भी करना मुझे बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता है, क्योंकि डेली कपड़े धुलते हैं, डेली फोल्ड होता है, डेली अलमारी में सेट करना पड़ता है। अभी करना भी पड़ेगा, नहीं तो बेड पे ऐसे फेंका रहता है ना तो वो भी अच्छा नहीं लगता। तो यहाँ पे जो सुबह का टाइम रहता है ना, मैं इसीलिए अपना एक एक मिनट है ना यूटिलाइज़ करके रखती हूँ और पूरे पूरा घर जो है ना मैं अपना घर को अरेंज करके रखती हूँ।
तो जैसे कि आप देख सकते हो कि यहाँ पर पीछे कितना ज़्यादा गंदा हो गया है। तो यहाँ की मुझे करनी है सफाई और यहाँ पे एक्चुअली गंदा इसलिए ज़्यादा हो गया है ना, ये बगल के घर की दीवार बन रही थी ना, तो उसकी वजह से ये सीमेंट वगैरह गिरा है और नीचे ये सब बहुत ज़्यादा गंदा हो गया और घास वास भी बहुत जम गई है। तो अभी मुझे ये साफ़ करना पड़ेगा यहाँ पे। देखो पूरा बहुत गंदा हो गया है, देखते हैं कितना टाइम लगता है इसको साफ़ करने में।
अच्छा दोस्तों, घर तो घर होता है ना, अपना हो या पराया हो, कच्चा घर हो या फिर पक्का घर हो, अगर घर में सफाई होती है ना तो सारा घर अच्छा लगता है, घर एक स्वर्ग के जैसा ही लगता है। और घर को स्वर्ग बनाना और नर्क बनाना तो एक स्त्री के हाथ में होता है, क्योंकि हम लोग दिन भर जो हाउसवाइफ होती हैं स्पेशली, हम लोग दिन दिन भर घर पे रहते हैं और घर अच्छा नहीं है, अच्छा नहीं से मतलब कि अगर गंदगी है घर में, सा, घर साफ़ सुथरा नहीं है तो फिर क्या है ना मन को अच्छा भी नहीं लगता है और बड़े ना इरिटेशन सी होने लग जाती है। तो घर जैसा भी हो अगर साफ़ सुथरा है ना तो घर अच्छा ही लगता है। अगर मिट्टी के घर है उसको भी साफ़ सुथरे करके रखो ना तो वो घर ना बहुत ही सुंदर लगता है, किसी स्वर्ग से कम नहीं लगता है। तो देखिए मुझे मुश्किल से पंद्रह बीस मिनट का ही समय लगा और आज मौसम भी अच्छा था ना, तो मैंने सोचा कि चलो आज यहाँ की घास जो है ना साफ़ कर देते हैं।
और ये देखो मैंने पूरा जो घास है निकाल दिया है, पूरी जो सफाई हो गई है, बिल्कुल छोटे छोटे से घास रह गए, वो निकल नहीं रहा था तो मैंने इसे छोड़ दिया है। वैसे अब सफ सफाई हो गई है, साफ़ हो गया। इतना ज़्यादा जो डस्ट है ना इधर जमा हुआ था।
तो घास को मैंने ना बाहर फेंक दिया है, सुबह कूड़े वाले आएंगे ना वो उठा ले जाएंगे। तो अभी मैं अंदर से ही गई थी ना घास लेके, तो यहाँ पे ना मिट्टी वगैरह थोड़ी बहुत घास वगैरह गिर गई थी, तो फिर एक बार मैं और झाड़ू लगा दूँगी तो जो है ना वो साफ़ हो जाएगा। तो दोस्तों ये था मेरा आज का ये वीडियो, I hope आपको बहुत पसंद आया होगा। और चैनल पे अगर आप लोग पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, वीडियो को लाइक और शेयर भी करिएगा, मुझे बहुत अच्छा लगेगा। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में।